कोरोना एक महीने में ही फेफड़ों को उतना खराब कर देता है जितना 25 साल तक सिगरेट पीने से भी नुकसान नहीं होता। नमस्कार, मैं पूनम राठौड़, marudhara times में आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। फेफड़ों को डैमेज होने का स्तर 40 फीसदी तक पहुंच जाता है तो सांस लेने में भी तकलीफ होने लगती है। कोरोना से फेफड़ों के पर्दे डैमेज हो जाते हैं, जिससे ऑक्सीजन का फ्लो घट जाता है और सफ़ेद चकत्ते हो जाते हैं। देश में अब तक लगभग 35 लाख लोग कोरोना को मात दे चुके हैं। इसी के साथ अब तक वायरस की वजह से छिहत्तर हजार दो सौ इकहत्तर लोगों की जान जा चुकी है। कोरोना कितना खतरनाक है, आप इसका अंदाजा भी नहीं लगा सकते। मेडिकल रिपोर्ट्स के अनुसार कोरोना एक महीने में ही फेफड़ों को इतना खराब कर देता है जितना असर 25 साल तक सिगरेट पीने वाले व्यक्ति का भी नहीं होता। कोरोना से ठीक होने के बाद भी सावधानी बहुत ज़रूरी है। डॉक्टर बताते हैं कि कोरोना का असर सीधे फेफड़ों पर होता है, इसलिए रिकवरी के बाद भी मरीज को बहुत सावधानी रखनी चाहिए। खास तौर पर डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, ओबेसिटी पर कंट्रोल रखना तो बहुत ज़रूरी है। इस दौरान धूम्रपान और शराब का सेवन काफ़ी खतरनाक साबित हो सकता है। फेफड़ों के वायु कोश को ठीक होने के 12 महीने लगते हैं। कोरोना से फेफड़ों के पर्दे डैमेज हो जाते हैं, जिससे ऑक्सीजन का फ्लो घट जाता है और सफ़ेद चकत्ते हो जाते हैं। इसे ठीक होने में करीब एक साल का समय लग जाता है। हालांकि समय से मरीज को ऑक्सीजन और उपचार मिलता रहे तो 6 से 7 महीनों में ही सुधार आ सकता है। ऑक्सीजन श्वास नली द्वारा फेफड़ों के असंख्य पारदर्शक वायु कोश में पहुंचाती है। इसके बाद ऑक्सीजन रेड ब्लड सेल के साथ मिलकर पूरे शरीर में पहुंचाती है। शरीर में उत्पन्न होने वाली कार्बन डाइऑक्साइड भी फेफड़ों द्वारा ही शरीर से बाहर निकालती है। 40 फीसदी फेफड़े डैमेज होने पर सांस लेने में तकलीफ होती है। फेफड़ों के 5 से 10 फीसदी डैमेज होने पर शरीर को पता ही नहीं चलता। जब डैमेज होने का स्तर 40 फीसदी तक पहुंच जाता है तो सांस लेने में तकलीफ होने लगती है। जब यह 60 फीसदी तक पहुंच जाता है तब स्थिति गंभीर मानी जाती है और मरीज को आईसीयू में एडमिट करना पड़ता है।